क्या हम इसे लव जिहाद कहें क्या लव जिहाद इसे कहना एक नेरेटिव है इन सारे मामलों पर हम चर्चा करेंगे और हमारे साथ एक बेहत खास पैनल जुड़ा हुआ है रंगनात मेहतो जी आप सह मंत्री है विश्व हिंदू परिशत के आपका बहुत-बहुत स्वागत है स्वाती जी सामाजी कारे करता है एंजियो से जुड़ी हुई है यंग है महिलाओं का पक्ष रखेंगे कि इसमें महिलाओं के जहन में क्या चल रहा होता है और हमारे साथ परभाकर तिर्की दाया है आप कॉंग्रिस के नेता है आपका ही बहुत-बहुत स्वागत है स्वाती जी पहला सवाल आप से हम ये सिरीज ओफ इंसिडेंट्स देख रहे हैं एक के बाद एक एक घटना है दरिंदगी की इंतहा है कहीं मार कर पेर पल लटका दिया गया कहीं कुए में धकेला गया कहीं जिन्दा जला दिया गया जो पाकुर की थी निलम यादा वो किसी तो ऐसे लगेंगी कि मैं काफी गुमा कर बात करी हूं क्योंकि आज का जो पैनल डिसकॉशन है और उसका जो थीम है मैं उस थीम के नाम के साथ अगरी नहीं करती हूं अब अगर हम मानसिक्ता के और दरिंदगी की बात करें तो महिलाओं के साथ हिंसा ना कोई नई बात है ना कोई ऐसी बात है ना कोई ऐसा केस हुआ है जिसने पहली बार देश को या राजे को जग जो रहा है साड बात ये है कि जब हम महिलाओं के साथ हो रही घटनाओं और हिंसा की बात करते हैं तो हम चुनिंदा केसों की बात करते हैं जब हम महिलाओं के साथ कुछ बुरा व महिला आद्வासी नाओ लड़का मुसलमान नाओ लेकिन हम महिलाओं के मुद्दों के बारे में selective बातें कब तक करते रहेढ़े और जहां तक मानसिक्ता की बात है क्या यह मानसिक्ता सिर्फ एक Section में है या फिर हम हर दिन जब अपनी जिन्दगी जी रहे हैं तो हम हर दिन, हर जगह इस डर के साथ तो जी ही रहे हैं। इस डर के साथ जी ही रहे हैं कि जब मैं सडक पर हूँ, तो मैं सेफ नहीं हूँ। जब मैं बस में हूँ तो मैं सेफ नहीं हूँ, जब मैं ट्रेन में हूँ तो मैं सेफ नहीं हूँ, जब मैं अधी रात को घर से वापस लॉट रही हूँ या फिर घर से बाहर जा रही हूँ, तो मैं सेफ नहीं हूँ, मानसिक्ता तो वहां भी दर्शाद देखते हैं न हम, और नहीं दर्शारी है जो वो अपरात कर रहे हैं यह हमारी मानसिक्ता को भी दर्शाथी है कि हमने सिलेक्ट करके जो है मैलाओं के मुद्धों पर बात की प्रुभाकर तिरकेदा आज सुवह ही आपसे बात हो रही थी सरकार की रिपोर्ट है 2018 की दैनिक भासकर में एक ख़बर च इनका एक जन पहले एक जनरेशन पहले का कोई डाटा नहीं है वो कौन है उनके नाना कहां के रहने वाले उनके दादा कहां के रहने वाले यह किसी को पता नहीं और जन संख्या बढ़ती जा रही है यह हम जमीन जहाद इसको बोले या फिर प्रशासन की अक्षमता बोले य एक तबका ऐसा है जो कि अपने धर्म के प्रसार के लिए मिशन मोड में काम कर रहा है और दूसरा उसे डिनाई करने कोशिश कर रहा है इंसानियत सद्भाव ना भाईचारा के शब्दों तले उनकी जो प्रविटिया उससे मूँ मोड रहा है या यह कहें कि सुतनमुर की तरह रेत में सर गुसाय हुए वैसी समस्यासे जिससे पूरी दुनिया परिशान है देखे मैं तो विशेश कर चुकी जार्खण में जमीन एक हम मुद्दा है और जमीन के स्वाल पर हम लोग हमेशा मुखर हुकर बोलते रहे हैं और यह सचाई भी है कि जार्खण के अंदर में जमीनों की लूट बड़े पैमाने पर हुई है जिस भी तरीके से हो लोगों ने प्रशाशनिक अच्छमता का फाइदा अठाते हुए सरकार के समेदन हींता का फाइदा उठाते हुए कुछ लोग जो जमीन से ही जुड़े हुए जिनको हम जमीन माफिया बोलते हैं ऐसे ल अगर हम इस द्रिश्टी कौन से देखें जमीन के द्रिश्टी कौन से तो बड़ी ही गंबीर परिस्थिती सामने आएगी अब चाहे उसको बाहर से आने वाले लोगों को उसमें जोड़ा जाए या फिर जमीन माफियाओं के गतिविदी को देखा जाए और उसके साथ साथ और उसके साथ साथ हथ्याओं को سामने रख कर देखा जाए तो तीनों चीज तीनों चीजें समझ में आ जाती है कि जमीन को लेकर परिस्थितियां कितनी बदल रही है साफ बात है कि जारगंड में पिछले दस सालों में बाहर की अबादी की घुस पैट बड़े पैवाने पर हुई है और उसमें आधिकांस लोगों का मामला जमीन से जुड़ा हुआ मामला है चाहे संथाल प्रगना की बाद बोलिए चाहे राची की बाद बोलिए गुमला की बाद बोलिए ये पूरे करीब करीब सभी जीलों में जमीन डूट का मामला अवाइद तरीके से इसमों क कर रहें और यह जो INCIDENTS हैं यह जो प्यार करके नवारी लड़कियों के साथ मार डालना आपको लगता है कि कुछ तबकों की मांसिकता ज्यादा खराब हैं वहां लोगा ज्यादा सुरक्षित महसूस करते है क्योंकि SICLORS SE CORidents आदमें भी अकेला खासवर के महले में नहीं रह सकता लेकिं दूसरा एक हेन एड़्षाई के साथ जो आदिवासी के हैं उसके साथ रह सकता है यह हकीकत है या भ inclusion narrative है? देखे ये हकीकत हम आदिवासियों के मामले में मैं इस पस्त तोर पर बात कह सकता हूँ कि ये हकीकत है कई मामलों में हम लोगों ने देखा है कि आदिवासियों को लोगों ने गलत तरीके से गुमराह करके फसला के उनके साथ साधी करके उसके पीछे भी उसके पीछे भी एक बड़ी बात है कि लड़कियों के बहाने जबकि अधिवासी समाज में एक स्पस्ट है कि लड़कियों को अपने पुस्तेनी जमीन पर या अपने माता पिता के जमीन पर जमीन का अधिकार नहीं मिलना है यह हमारे पुर्वजों ने बड़ी समझदारी से बनाई थी और इ यूँ नहीं महिलाओं को समपती पर अधिकार मिलेगा। जबती से जोड़ कर देखना चाहते हैं इस बात को कि जारखंड में ऐसी घटना हैं संपती को ही लेकर जमीन को ही लेकर घटती हैं रंगना जी जारखंड में लव जिहाद है जमीन जिहाद है या आप लोग एक खास तरह का पॉलिटिकल नरेटिव सेट करने की कोशिश कर रह रहे हैं ऐसा है पंकर जी यह लव जिहाद जो सब्द है इस सरोपर्थम केरल में 2009 में यह आया यह सब्द को विस्वेंदू परिशद बजरंग दल का या हिंदू संगतर के नहीं है बलकि केरल हाइकोट ने सरोपर्थम यह लव जिहाद नमक सब्द का शंक्रण जी थे जज मुसल्मान धर्म में परिवर्तित करना यह बहुत ही भूंडा तरीका है और यह सब्द जो है किरल हाइकोट का है यह हमारा नहीं है लब जिहाद जो आप जान रहे हैं अभी पूरे देश भर में लगभग बीस हजार सो उपर इस परकार की घटनाय घटती है अपने जारखं कि घटनाय घटती है अब इसको जैसे अभी स्वाती जीने कह रहे थे कि यह सेलेक्टिव किसी एक धर्म के लोगों को टार्गेट करके इस केवल लब जिहाद के मामले पर यह न बोलें बलकि समुचित जो डोमेस्टिक वाइलेंस यह यह उत्पिड़न पर आप कहना चाह र और जिहाद अभी बता रहा थे प्रभाकर जी बहुत अच्छा लगा यह लेंड जिहाद जो चल रहा है यह अभी क्या है आदिवासी लड़कियों को प्रेम जाल में फासो कैसे फासो तो नाम रखेगा टिंकू चिंकू कोई भी नाम हिंदू दिखने जैसा नाम सुनने जै हैं ऐसे चुनाओं में भी जैसे कई मुसलीम लोग जो इन्झों ने आदिवासी लड़कों से साधिक किया है और उनको चुनाओं लड़वाजा है मुख्या को चुनाओ, जिला पर्षद को चुनाओ, वाड पार्षद का चुनाओ, ऐसे चुनाओं लड़के, घिला यह लेंड जहाद बड़े पैमाने पर अपने जहारकन में हो रहा है और जो घूस पेठी है इसमें बंगला देशी रोहंगिया मुसलमानों का अड़ा जहारकन आज बना हुआ है और इसके पीछे कई आतनकवादी संगठनों का हाथ है फंडिंग हो रहा है कि कैसे हिंदू लड़कियों को फंसाये जाए कैसे उसको लब जहाद में फंसा कर यहां के आदिवास्यों के जमीनों को हडपा जाए सरकारी फंडों को लूटा जाए यह बड़े पैमानपर हो रहा है और यह जहारकन के लिए जहारकन के अस्तित्तों के यह बहुत ख़दरा है आने वाले दिनों में अगर सरकार नहीं चेती तो बहुत बड़े इसके दूसर परिणाम होंगे गंभेर परिणाम होंगे। क्यों कि मैं खुद एक आदिवासी महिला नहीं हूँ तो मुझसे ज्यादा एक आदिवासी महिला का अधिकार बनता है कि वह आकर यहां पर बोले तो मैं पहली बात जाना चाहूंगे क्या रांची में कोई आदिवासी महिला नहीं है जो महिलाओं के मुद्वों पर बात कर सक कि हम मही लाओं के उपर होने वाले वालन्स की बात करें हम हभी बात कर रहे हैं अगर हम आईइंटिटी को चुरा कर अगर हम इस नड नरेटिब को फॉलो करें। उसकी बात कर रहे हैं, मेरा सवाल यह है कि हम स्पेसिफिक मुद्दे पर क्यों बात कर रहे हैं, और जहां तक बात है लव जिहाद की, अगर मैंने पढ़ा अपने जो मुझे ब्रीफ दिया था, कि हाई कोट केरला, हाई कोट की तरह से यह कोईन किया गया है, बज रंग दलने बीजेपी का जहंडा लहराते वे भी देखा है, जिस घर की जमीन एक आदिवासी महिला की थी, एक नौन आदिवासी पुरुष ने उन से शादी की, कुछ सालों के अंदर magically उस महिला की मृत्ती हो गई आख से जलके, लेकिन आज के डेट में भी उस धर पे बीजेपी का ज अगर हम जब महिलाओं के विरोध हिंसा हो रही है और हम एक section की बात कर रहे हैं, तो मेरे लिए भी as a woman ये कहना बहुत easy हो जाएगा कि महिलाएं कहीं बाहर नहीं जा सकती है क्योंकि पुरुषों का घुस पैठ है, महिलाएं कहीं safe नहीं फील करती है क्योंकि पुरुषों क गुस पैठ है, और मुझे इस बात से काफी जादा नाराजगी भी है और मैं एतराज जताती हूँ, बहुत खुले तोर पे जताती हूँ, कि ये मीडिया जो आज लव जिहाद के बार में बात कर रही है, जो politicians आज लव जिहाद के बार में बात करें, वो कहां थे जब दुन के लू हिंसा के वारदार जो है दो गुना ती गुना बढ़े हैं, लेकिन उस वक्त मीडिया खामोश क्यू रही और उस वक्त हमारी गवर्मेंट खामोश क्यू रही, इसलिए मेरा ये सवाल बार बार है कि हम सिलेक्टिवली बात क्यूं कर रहे हैं, हम उन लड़कियों के बार में भी बात क्यूं नहीं कर रहे हैं, जिन्हें जला दिया गया लेकिन कभी केस रेजिस्टर नहीं किये गए, हम उन लड़कियों के बार में क्यूं नहीं बात कर रहे हैं, जिन्हों नहीं जब अपनी मर्जी से शादी की, जब अपनी मर्जी से शादी की, तो उस से उनकी अभी díaक्ती और उनके sollen's का अधिकाद छहीनते हैं हम समाज में कैसा निरेटिव बनाते हैं hard परिवारों में कैसा निरेटिव घुसादेटें जहां पर लड कियों से बहुत clear प्रवाकदा रंगना जी देखिए इनका कहना है कि ऐसा नहीं कि सिर्फ एक वर्ग के लोग ही अशाटारेट कर रहे हैं और इन्होंने एक जो गंभीर बात कहीं वो यह कि हम अपनी बच्चीयों को के अभिव्यक्ति की आजादी क्यों छिन रहे हैं प्यार नहीं होना चाहिए किसी मुसल्मान से प्यार नहीं करे वो आप चाहते क्या है एकदम प्यार होना चाहिए और हमने कहा कहा कि अभिव्यक्ति की आजादी हम छिन रहे हैं यहां हिंदू बात जब आता है हमने तो अभी विक्तिक की आजादी की बात कोई भी कर सकता है ना अपराध का अपराधी का कोई जाती धर्म नहीं होता हम कहते हैं लेकिन अधिकांस आप उठा के देखे रिकर्ड तो अधिकांस इसमें जो परसेंटेज जो है मुश्लिमों का अधिक है क्यो अपराधी की कोई जाती नहीं हो सकती हो हिंदू भी हो सकता है अभी चत्रा में जो वाली घटा घटी है वह तो हिंदू निकला लेकिन परसेंटेज में आप अधिकांस जाएंगे तो उसमें निकलेंगे जो कि सून योजित सडियंतर के तहत जो जिने फासा जाता है उनकी क्योंकि आज का पैनल का यह विसेवी लव जिहाद है इसलिए इसी विसेवर हम चलता है साथ में एक्सक्लामेशन लव जिहाद है या नेरेटीव है ठीक है प्रभाकरदा यह रंगनात जी कुछ पहले बता रहे थे कि क्या सचमुच कहीं से फंडिंग होती है क्या कि ऐसा कर है कि अपनी जन संख्या बढ़ाओ ज्यादा से ज्यादा लोग को लाकर बसाओ आपको क्या लगता है देखे सबसे पहले तो मैं भी इस परस्ट कर दूं कि हम भी जारकंड के संदर में बहुत सेलेक्टिव हो के नहीं हम बात करना चाहते हैं चुकि इस तरह की घटनाय जो म और यह एक जिंड्री इंसिडेंस है पूरे राच के अंदर में पूरे राज क्या पूरे देश के अंदर में ऐसा होता रहा है ची महिलाओं के प्रति जो कि तो मैं भी ज्यारकंड के संदर में सेलेक्टी हो कर नहीं बात करना चाहता हूं कि महिलाओं जो भी हो रही है इतने बड़े संख्या में होती है गटना है लेकिन चुकि अभी चर्चाय चल रहे जारकन के संदर में अभी जो गटना है गटी उसकी चर्चाय कर रहे है अधिकांस अब में आप देखेंगे तो उसमें लब जिहाद कुछ का प्रेम करना पाप है ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं परन्तु छल पुरुवक्त आप नाम बताएंगे हिंदू नाम धर्म चिपाएंगे कलावा बांधेंगे यहां हनुमान चलिशा का लोकेट लगाएंगे उसके सारे रिक संबंद अस्थापित क करेंगे जब गर्भा अवस्था में चली जाती है तो उसको पता चलता है कि जिसके साथ हमने प्रेम किया वो मुसल्मान निकल गया आप उसके साथ तीनी विकल्प है या तो मुसल्मान धर्म सुविकार करे या सुसाइट करे या फिर वो लड़े यह तो घटनाय हो रही है इस बात पर मैं यह कहना चाहूंगी कि जब उत्तरप्रदेश जैसे राज्य में यह उभर कर सामने आता है उनाव केस के बाद कि दलित महिलाएं जो है वो अपर कास्ट और ब्राम्हिन पुरुशों के द्वारा शोशित की जाती है वो इलेंस का शिकार होती है उनके साथ अ हमारा समाज किस तरीके से काम करता है आपके घर के बगल में जब कुइसी तरीके की जो रहते है क्या लोग तूरन जाते है बेसके पहस साथ नहीं जाते जोग्त 국 deepек च्छेरी नहीं ज्याते है लोऌकट का चेहरी नहीं जाते है उन्यर जार जाते है और और चूलिं pandemic जो जब इन्होंने कहा कि ऐसा होता आया है आपने जब सवाल कि कोई funding है या क्या है कोई funding है तो मैं यह सोच रही थी कि मैं बहुत छोटी थी जब मुन्ना भाई MBBS आया था और अचानक से जो है ना मेडिकल परीक्षाओं में या फिर एक्जाम से बच्चे फोन लगा के ब्लूटूथ लगा के चीटिंग करना स्टार्ट करें तो इसकी funding होती थी क्या सर या जब क्रिश आया था तो बच्चे छटों से कूद रहे थे और ऐसे बहुत कैसे जा रहे थे इसकी funding नहीं थी एक psychology बनती है लोगों को समझ आने लगता है कि हम इस तरीके से भी crime कर सकते हैं और जहां तक मैं पुरुष के संदर्भ में बात करूं तो psychology यह होती है कि शायद इस लड़की को फसाना इस लड़की से प्यार करना महबत करना ज्यादा असान होगा अगर मैं इस नाम का प्रयोग करूं तो और क्योंकि यह चल रहा है यह कहीं successful हो है मीडिया ने काफी popular कर दिया है तो शायद हम भी इसका फाइदा उठा सकते हैं किसे तो आप अगर आप चलिये में लभ जिहाद के जो के से अअपने बता है ज्हारखन में मंग् माई से लेकर सिटंबर तक के आपने दिया है कुल 18 लेकिन क्या सिफ 18 ही कnouselle हो होगेि सचिव प्यार के नाम पर हत्यां ओंगे सिर्फ 18 ही होगे मुझा नहीं पता कितने हो ए Exactly. आदेवासी महिलाओं के साथ, दलित महिलाओं के साथ, अपर कास्ट पुरुष, अपर कास्ट पुरुष जब उनका शोशन करते हैं, और ये सदियों से चलता रहा है, तो क्या हमारे पास कोई शब्द है इसके लिए? नहीं बना ना कोई शब्द, इसलिए वो फेनॉमेना गायब है, इसलिए हम उसे अड्रेस नहीं करते हैं, लेकिन हमारे पॉलिटिक्स, इंडियन पॉलिटिक्स के लिए ये शब्द बहुत जरूरी था, तो इसलिए ये बना, और सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल ही नहीं हमार मतलब कि अपनी अपनी पार्टियों का अपना अपना शब्द है, देखिए, जिहाद सब्द तो हमने कहा कहा, हमने तो करा कि हाई कोट का सब्द है, किरल हाई कोट का, और जिहाद के वह लब जिहाद ही नहीं है, लेंड जिहाद का अनेक प्रकार है, जिहाद का मतलब होता ह कि अल्लाह के लिए लड़ना इसलाम के लिए लड़ना अपने धर्म के लिए लड़ना वह जिहाद है तो फिर हम यह से किस कंटेक्स्ट में आज और आप जिसे जाती अभी क्या दलीत उत्पिड़न रहे थी आप समय यह क्यों नहीं कहते हैं कि भाई समाने कोई भी हो जाती का नाम लेना क्या मतलब है ठीक है अभी एक वक्त छोटे से ब्रेक का है ब्रेक से जो वापस लोटेंगे तो इसके एकोनॉमिक पहलों पर चर्चा करेंगे इसके आर्थिक वजहों पर चाहें महिलाओं की समाज में स्थिति क्योंकि हमने हमेशा देखा है कि या तो ब्रेक है जल वापस लोटेंगे ब्रेक के बाद आपका स्वागत है हम चर्चा कर रहे हैं लव दिहाद है या सिर्फ एक पॉलिटिकल नरेटिव है और इन सारे प्रकरणों के बाद जो जहारखण में विपक्ष के विधायक दल के नेता है यानि बावुलाल मरांडी जी प उन्हीं से जानते हैं ये सारे मामले सर एक नया मामला खुटी से लव जयात काया है आपने टूइट करके भी इसकी जानकाई दिये क्या है सर ये पूरा मामला तो मुझे लगता है कि वहां तक हम गए नहीं हमारे यहां तक यतनी जो ख़बर आई है कि एक समुदाई भी उस और फिर जब गर्वती बच्चे हो जाए और फिर सादी की दवाव डालना तो फिर उन्हें क्या करते हैं धर्म परिवरतन के लिए दवाव डालना तो ये विलकुल लगता है कि लव हो ही नहीं सकता है जब इस प्रकार की जहां दवाव होता है इस प्रकार की समस्य सामने ब तैसर अखिरी किस कारण है कि ऐसा लगतार बढ़ते जा रहा और सरकार मौन है इस सारे बिस है उपर? लगतार बढ़ तो इसलिए जब अपराधियों को सरकार से कोई भय नहीं होता है या उनको ये महसूस होता है कि सरकार हमें सौरचन देगी, प्रोटेक्शन देगी हमारा कुछ नहीं होगा तब फिर इस प्रकार की घट्टाओं को लोग अंजाम देते और वे हिचक लोग अपराध करते हैं तो जहार खंड में कुल मिला करके इन दो वरसों में दाय वरसों में यही जब होते रहा अगर सुरू के दीन आप देखें कोर करते रहें फिर उनको प्रोटेक्शन मिलती रही अगर उनके ओपर उस वक्त कारवाई होई होती तो हम समझते हैं कि साइद फिर आगे कोई नहीं बढ़ता फिर आपने देखा कि समय जगह जगह पर जो विद्यालाय था उसमें उर्दो विद्याला को लिग डालना अगर द हैं तो यह सारी चीजे उठाएंगे लोग कहां पर हैं नहीं महिलायोग में अध्यज नहीं हो तो एक पाठ है और उठा के भी क्या करेंगे जब राजी के मुख्मंतरी कहते हैं ऐसी घटना होते ही रहता है जमकागे घटना के बारे में का भाई जिस नाबालिक बच्ची के साथ दूस्कर्म होता है बच्चे घरवती हो जाती है और इसको मार करके उनको पेड़ में टांग दिया जाता है फिर उसको आत्म हत्या का रूप दिया जाता है तो कुल मिला करके जब आप देखें तो फिर यह लगता है कि बहीं जब राजी के मुख्मंतरी कहता है ऐसी घ करके ही इस तरह के मामलों से हम निजात पा सकते हैं कैमरा परसन परसांद मित्रा के साथ संजी तो जहरखन की स्थिति कुछ ऐसी है कि यहां रेप में पिछले डेड़ सालों में 117 प्रतिशत की वृधि हुई है हत्या में 112 प्रतिशत की और बाकी जो अवैद खनान, किड्न है पिइंग, पैसा वसूली, रंगदारी उसका कोई आंकड़ा नहीं है हमारे पास इसलिए हम उसका नाम नहीं लेंगे और जो NCRB के आंकड़े हैं ये रेप, हत्या और महिलाओं का परतिजव अत्याचार है उसकी बारें बात की लेकिन यही ऐसा राज़ है कि जहां महिला आयोग की अध्यक्षा तक नहीं, उनका गठन तक नहीं हुआ है, स्वाती जी एक महिला करूप में इसे आप सिंसिटी मानती की महिला होना चाहिए, बाल संडक्षन आयोग होना चाहिए, कोई है ही नहीं मतलब की जाये तो कहां जाये, क्योंकि लोकल पुलिस के पास महिला हाने हैं, एक मातर वहीं पर केस रजिस्टर होता है, उसमें भी FIIR दर्ज करने में आना कानी होती है, कहा जाता है कि आप आवेदन दे दीजे और चले जाये, क्योंकि जब हम FIIR दर्ज करेंगे तो फिर हमारी जिम्मेदारी बढ़ जाती है, हमें जवाब ही देना होगा. महिला आयोग की जो अध्यक्ष होंगी, उन्हें हम चैनित नहीं कर सकते, तो हमने नहीं चुना, हमारी सरकार के लिए ये बिल्कुल जरूरी ही नहीं है, कि महिला आयोग की कोई अध्यक्षा होनी चाहिए पहला, और हमारे एक बहुत ही बड़े उपोजिशन के लीडर कहते हैं, चलिए नहीं है तो नहीं है, तो सरकार हो ये उपोजिशन हो, मुझे महिलाओं के लिए कंसर्ण किसी के भी आखो में और इंटेंशन में नजर नहीं आ रहा, और राज्ये हो या देश हो, इस बात पर मैं श्रीबाबुला मरानी जी के साथ बिल्कुल सहमत हूँ, कि को में डर्भ है ही नहीं है, अगर आपके हिसाब से मुख्य मंत्री जी नहीं ये कहा है, जारखन के मुख्य मंत्री जी नहीं, तो हमारे देश में इस देश का वन दे मुस्ट गूरूसम इंसिदेंट, उसके रेपिस्ट और कन्विक्ट्स को आजादी के 75 अम्रित महुत्सव म में आजादी के दिन छोड़ दिया जाता है, रिलीस कर दिया जाता है, और उन रेपिस्ट को, उन मुर्डरर्स को हमारा समाज फूल माला पहना कर, तालिया बजा कर स्वागत करता है, तो क्यों होगा इस देश में और इस राज्य में किसी को भी डर, डर तो महिलाओं को ही लगेगा, कोई वज़े नहीं हमारे पास, रंगना जी, बहुत ये सेंसिटिव सवाल है कि जब रेपिस्ट को जेल से छोड़ा जाएगा, आजादी के दिन, और उनको फूल महिलाओं से स्वागत किया जाएगा, तो फिर तो हो चुका इस देश में महिला कर ले आज़े, सर उनको लाना पड़ेगा, हमको पिछले बर्षों में जाते हैं, तो सलोवी सताब्दी में हमको याद है कि सिवाजी महराज के समय, एक गुजर पाटी नमक एक अपरादी हुआ करता था, वो सिवाजी महराज ने क्या सजा दिया, उन्होंने चोराहे पर उनके दोनों हाथ का आखे निकाल दी गई, और लोगों को यह कहा गया कि आते जाते इनको ठूक कर जाए, मेरा कहने के मतब वही सजा ना हो, कि वैसा हो, प्रन्तु सक्ष सक्ष सजा हो कानून, समय धानिक दृष्टी कोन से, फांसी की सजा हो, कुछ जो कानूनी जो दाओं पेचे हैं, जिसे अ समविधान में, उन कम्यों को दूर कर अच्छा कानून लाया जाए, ताकि जो अपरादी हैं, उनको सजा मिले. लेकिन सर्क दाओं पेच से, तो हमारी सरकारे अपरादियों को रिहा करती हैं, क्योंकि सरकारी सेंट्रल लेवल पे जो है, रेप कन्विट्स को, जिन्होंने कमिट किया है, उन्हें बेल देना अलाओड ही नहीं है, अंडर अनी सरकमस्टांसेंस, लेकिन हमारी सरकारे, क्य हो जाएं, सरकार के सरपर जो है, जो सरकार के सरपर निर्ने धारी पर्सन है, जो निर्ने ले रहे हैं, जब वो खुद ही इंधाओ पेच्चों को, रेपिस्त को रिहा करने में इस्तिमाल कर रहें, तो हमारी उमीदे किन से रहें? देखिए प्रभाकर जी नियत ही सही नहीं है जो टॉप पे बैठा हुआ है ना उसके नियत ही सही नहीं है वो अपने लाब हानी वोट बैंक को देखकर अपनी ताकत कि उससे मुझे फायदा है इस आधार पे वो निर्ने ले रहा है वो पंच परमेश्वर नहीं है उसे इससे कोई मतलब नहीं कि क्या सही है या क्या गलत उससे इससे मतलब है कि मेरा क्या फायदा है क्या नुकसान ये हर जगा हम देख रहे हैं मैं जहरखंड की बात करूं तो यह आरोप लगते रहें कि राची में जो दंगाई था उसको तो स्पेशर एयर एंबुलेन से भेजा गया मेदानता में इलाज कराने के लिए लेकिन दो दिन तक सदर अस्पताल दुमका में वो बच्ची तडपती रही जलन के मारे पंखा तक नहीं था वहां लोगों ने चंदा करके पंखा किया उसके बाद उसको राची लाया तो यहां र बचाने की कोई पहल की गई परभा कर लिए देखे यह तो मैं बार बार कहता रहा हूं कि कोई भी सरकार अगर सवेदन शील हो तो उनको सारे सारे मामले दिखाई देने जाए हैं नहीं सरब कॉंग्रेस पार्टी के हैं राची के दंगाई के लिए इतना व्यवस्ता यही ब बात कर रहा हूं मैंने सरकार को हमेशा इस बात को बताने की कोशिश की है कि सरकार हर छोटे-छोटे मुद्दों पर समेधर शील होना चाहिए जब छोटे मुद्दे पर सरकार समेधर शील नहीं होती है तो वही मुद्दे बड़े बनते हैं अब यह जितनी भी घटना है मह लेकिन इस जारखन जैसे समाज में जहां पे खेती बारी करने वाले लोग हैं वहां महिलाओं का बहुत बड़ा युगदान है पूरी समाज को चलाने में हम लोग हमेशा कहते रहे हैं कि घर के काम से लेके समाज के काम तक और तमाम रिती रिवाजियों को मिंटेन दो बादी महिलाओं की होती है जो दो तिहाई काम को संभालते हैं जी बिलकुल परिवाज चलाने में भी घर के बच्चे के पालन से लेके खेती बारी से लेके और संस्कृती और सब्वेता की रक्चा से लेके दो तिहाई काम महिलाओं संभालती है जिनकी इतनी अहमियत है इस का अधर पूरे आर्थिक बेऊस्था पर पड़ता है यही मैं रंगनाद जी से यह पूछ रहा था कि रंगनाद जी सारे इंसिडेंट को देख लीजिए आप दुमका की जो बच्ची थी भले उसकी उम्र 14 साल की थी पर वो मजदूरी करके अपना परिवार चला रही थी एक और बच्ची जिनके बारे में नाम नहीं लेना उचित नहीं होगा लेकिन जिनने जला दिया गया वह भी टूश्चन करके अपने परिवार का पालन पॉश्चन कर रही थी छोटी छोटी चोटी बच्ची आ यहां जो की अभी उनके पढ़ने की उम्र है लेकिन कुछ सरकार की कम है कैसर का भेद भावपूर्ण ने लेती है मैंने राची दंगे की बात कही और यह इंसिडेंट की बात कई जो दुमका वाली बच्ची थी उसके गलती कहां पर हो रही कमी कहां है देखे सरकार कोई भी हो कानून कानूनी जाद्दाओं पेश्की जहां तक बात कई घटनाओं को हम लोगों ने देखा है को एफ हाई रेइस्टर होता है वन शिक्टि फोर का बयान होता है कोट में इसके बाद चलता है समझाओता का दौरा चलता है उसमें कई लोग जाते हैं जो पीडित परिवार होता है पीडित क्योंकि गरीब परिवार से बिलॉंग करते हैं अब उनके यहां जाते हैं कहते कि भाई ऐसा करो तुमको क्या मिलना है कुछ होना जाना नहीं है जो अप राधियो छुट कर नि साक्ष जुटाते हैं और फिर उस केस को अंजाम तक पहुंचने से पहले ही जो पीडित परिवार हो समझाओता कर लेता है तो कहीं ने कहीं हम समाज को भी इस पूरे समाज को देखना पड़ेगे इन घटनाओं को कि इस परकार का समझाओता नहों उस परिवार में अगर को परिफ हो दूख हो तो पूरे समाज के लोग जाए और उस परिवार को मदद करें सहयोग करें हिम्मत बंधाए तब जाकर वो कहीं अपराधी को सजा मिल पाएगा अन्यता सरकार कोई भी कानूल लाए अब माली जी जो पिर्द है वही समझाओता कर लेगा मेरे साथ नहीं ह चैसे होते हैं कि वह अंजाम तक पहुंचे हो सकता हुनमें सजा का विलाना हो लेकिन अंगीनत ऐसे मामले जिसमें तरह तरह के दबा उते हैं पुलिस स्प्षोण भी यह काम होता है जो यह अपकोर्ट में कर रहें न पुलिस से इस्टेशन में एक बच्ची जाती है हो गर करने गया तुम्हारी बच्ची भाग गई होगी यह कॉमन हम सुनते हैं आवेदन दे दो एफ आयार दर्ज नहीं करेंगे फिर भी अगर वो दर्ज करें तो फिर पुलिस इंवेस्टिगेशन जो चलता है जिस तरह से हमारे देश में पता है कोर्ट तक पहुंच भी गया मामल तो वहां भी समझाता कर लो लंबा खीचेगा ऐसे में कौन चाहेगा सर कौन चाहेगा स्वातिजी कि इस देश में नियाय के लिए लड़े अब बताई नो कितना कठिन है नियाय पाना यही तो बात है न हमने जेनरेशन आफटर जेनरेशन जो है पीड़ी आफटर पीड़ यह समझाता कर लिया है कि नियाय तुम मिलने से रहा उसी के लिए जिसके पास पैसा है और जिसके पास पैसा है उसके पास पावर है चाहे हम BJP सरकार की बात करें चाहे हम Congress की बात करें चाहे हम CPI की बात करें चाहे हम JMM की बात करें मसला साधारन है यह सिर्फ politics तक सीमित न हमारी बेटियां, हमारी नाबालिक-बालिक बच्चीयां नर् जाती या कुछ क्रूरता जैसा वेभान ही हूथ तब तक हमारे कले की घिगंगी बंदी रहती है, हम नयाय के लिए-ब़ाज उठाते तक नहीं हैं सोचते भी नहीं हम कभी भी जब हमारी बेटियां छिडा कर आती है सडकों पर से तो हम सडक पर लड़ने नहीं जाते कि किसने बात की तुम से ऐसे हिम्मत आज जिसने मुझे छेड़ने की हिम्मत पब्लिक में की है जब वो मुझे अकेले पाएगा तो वो क्यों नहीं अपने अपने डबे में बंद हैं और पडोसी के साथ कुछ घटना होती है जो खुड़कियां खोल के देखते हैं उनको भी एक बार सोचने की जरूत है कि आज अगर पडोसी की बच्ची के साथ हुआ है तो कल मेरी बच्ची के साथ भी हो सकता है लोग आवाज नहीं उठा हैं डरते हैं पुलिस के पास जाने से डरते हैं जूडिसरे में जाने से और शायद इस बात से भी डरते कि वो लफंगा है कल को मुझे ने नुकसान पहुचा दे देखिए ये बहुत बड़ी बात है जारकंड में यहां परपरिक समाज ब्योस्था आज भी जिन्दा है और उस समाज ब्योस्था को बचाये रखने के लिए समीधान में भी प्राउधान किये गए हैं पंचायती राज ब्योस्था क्यों आया है कि निचले स्थर पर हम गाओं की ब्योस्था को मजबूत करें ग्राम सभा का कानून क्यों आया है कि हम निचले स्थर पर गाओं को नहीं है वहाँ पुलिस सिर्फ काम करती है आज भी जहां पंचायती बेऊस्था है वहां मुख्या और पंचों को मानेता नहीं है वहाँ अडमिस्टेशन इंवॉल्ब हो जाता है तो जब तक हम उस बेऊस्था को और शशक्त नहीं बनाएंगे चुक्कि कानूनन वहाँ सारे अधिकार हैं जो अपने स्तर पर लोग solve कर सकते हैं जिस दिन ये गाओं सभा, जिस दिन ये पंचायते मजबूत होगी, उस दिन निचले स्तर से सुधार की संभावना बनेगी, आफिर कौन है, अपरादी कौन है, उन्ही गाओं से निकला हुआ कोई न कोई अपरादी है, ले को मजबूत करने की दिशा में काम करना चाहिए ग्राम सभा के अंदर तो पंचायती करने का अधिकार है किसी भी इस तरह की घटनाओं को गाओं में ही सॉल्ब करने का अधिकार है लेकिन जब आप गाम सभा को अधिकार ही नहीं अप अपलाई करने देंगे तो ग्राम सभा क् कमजोर हो गई हैं संस्ता हैं बिल्कुल रंगना जी आप सवाल देखिए हम भले बोल रहे हैं कि हम डेवलप कर रहे हैं पुलिस सिस्टम मजबूत हो रहा है लेकिन घटना बढ़ने का सबसे बड़ा कारण यह है कि समाजिक विवस्था कमजोर होना हमने समाजिक विवस्था जो थी हमारा उसे पौरानिक मालिया उसे पिछड़ा मालिया ट्रेडिशनल मालिया और नया नया समविधान पता नहीं क्या क्या लेके आए हैं लेकिन हम देख रहे हैं कि हर जगा यह पुलिस नहीं कुछ कर सकती हर जगा समविधान नहीं रहेगा रहेंगे तो लोग जहां नहीं कोशिश नहीं की और बाद में नारे बाजी चल रही है दुमका बंद कराया जा रहा है उस टाइम कौन कहां था बिल्कुल सही पंकत जी कोई भी लोकतायंत्रे के बेवस्था या कोई भी कानोन इस परकार की घटनाओं को रोक नहीं सकता है जब तक परिवार में अपने बच्चों को हम संसकार नहीं देते आप पौराणिक बेवस्था के बात आप कर रहे थे यहां बेवस्था पौरानिक बेवस्था अगर आता है अपने समाज में हम अपने घर के बच्चों को छोटे-छोटे बच्चों को अच्छे संसकार दे अब आज पिछड़े कहे जाएंगे न सर यस मम्मी हैपी गूड इस अब को सिखाएगा वही आज हम बैट के सिरियल देख लिजे कैसे कैसे आते हैं आज के फिल्म देख लिजे कैसे आते हैं फिल्मों फिल्मों में अहिंसा दिख लाएंगे रेप का सीन दिख लाएंगे बच्चे क्या सिखेंगे अब उनको अच्छे अच्छे सिरियल दिख लाएं धार्मिक अध्यात्मिक उनको बातें बत संसकारित बच्चा आगे बढ़ता है और विबित सित्रों में जाता है तो जब तक घरों में संसकार नहीं आएंगे हमारे तब तक यह संभव नहीं है इस परकार की घटना हो आखरी सवाल है इस प्रोग्राम का स्वाती जी से स्वाती जी वैल्यू सिस्टम जब तक नहीं खेड़ता है और वो बाद में पढ़ जाती है तो वो भी अपने महले में जाकर वही करने की कोशिश करेगा ना सुरक्षा की बात करें जो चार लाइन वे क्या आज भी हमारे स्कूल एजूकेशन कंसेडर कर रहे हैं इसकूल के लेवल पर कोई निशेटिव नहीं लिया जा रहा है आपका कहना है कि माबाब के साथ बैठ कर अगर रेप सीन देख रहा है और यह फिल्मों में दिखाते हैं कि हीरो किन किन तरीकों से लड़कियों को फटाता है छेड़ता है उसामने वाली को अच्छा लगता है हर बार एक 12-14 साल से लेके 18-19 साल की उम्रे तक टीनेजर को चाहिए वो बड़का हो चाहिए वो लड़के हो चाहिए नहीं किया जब तक हमें ये नहीं बताय जाएगा कि पुरुष को एक महिला के साहत किस तरह विवहार करना है और co-exist कैसे करना है तो यही होगा और बच्चे दरअसल नहीं देखते हैं माबाप के साथ बैट करें लव सीन्स और रेप सीन्स कॉंडम तकार्ड आता है तो माबाप टेवी के चैनल बदल देते हैं या फिर बच्चों को कहते हैं जाओ एगलास पानी लेकर आजाओ और यह मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि मेरे जनरेशन से लेके मुझसे पहले के जनरेशन से लेके मेरे बात तक ही हो रहा है तो जब हम सेक्स, जेंडर, सेक्स एजुकेशन की बात नहीं करेंगे अंकेता और शारुक के तसवीर के साथ लेकिन रिष्टेस ब्लगर तस्वीरे शेयर करके इस थाविद करने की कोशिशिश कर रहे थे वो नॉर्मल सी तस्वीर थी मेरा यह कहना है अगर रिलेशन्शिप में भी थे तो आग लगानक आप आग लगा किसी को मारने के कॉनकि वो लड़का जिसने यह कमिट नहीं किया अभी तक अपराद और उसका उसके प्रोफाइल का नाम हिंदी हिंदू नाम था हो सकता इडेंटिटी थेफ्ट हो जैसा हम यहां बात कर रहे है लेकिन पॉइंट है कि वो कहीं यह स्टैब्लिश करें वो उसके साथ इन्वल्ड थी सहमधी का उस लड़की के अंदर भी क्लियर नहीं है जो भी तक क्रिमिनल नहीं बना है लेकिन वो डेफिनिटली क्रिमिनल बनेगा जब उसे मौका मिलेगा तो वो कोई ना कोई क्राइम करेगा ही करेगा और जहां तक आइडेंटिटी थेफ्ट की बात है ना सर और लव जी हाथ से कनेक करने की डेटिंग वर्ल्ड जो आजकल का ओलाइन डेटिंग वर्ल उसमें एक तर्म है जो बहुत फेमस हुआ है कैट फिशिंग लोग अपने नाम बदल कर जो है ना एक पता लेकिन कुल मिलाकर बात बस इतनी है कि हमें घर से लेकर इसकूल तक अपने अपने बच्चों को बताना होगा कि क्या अच्छा है क्या बुरा है और कुल मिलाकर यह कि संसकार तो अच्छे संसकार जिनके बात करते वो जरूई नहीं कि ट्रेडिशनल ही हो कुल मिलाकर एक महिला के परती समान का भाव एक लड़की के एक साथ पढ़ने वाली बच्ची के परती समान का भाव साथ काम करने वाली के परती अगर मुचुल रिस्टेक्ट हो और एक दूसरे की हिल्प करें अगर कोई पराया आदमी उसको परिशान कर रहा है तो साथ काम करने वाले अगर उसी वक्त मदद करें एक घर के परिवार के सदस की तरह तो काफी कुछ कंट्रोल में किया जा सकता है और होना भी चाहिए, समाज के लिए तो यही बेहता रहा है, हमें नहीं पता, यह लव जिहाद है, जमीन जिहाद है, एक मिशन के तहत किया जा रहा है, फंडिंग हो रही है कहीं से, लेकिन कोई लाग फंडिंग कर ले, अगर हमें कमिया नहीं होगी, तो सामने वाला कुछ न नमस्कार समचार प्लस, खबर वही जो हमने कही